Hello friends, I am Anamika, मेरी कीझेल में आप से भी का शवागत है Friends, आज हम बचों के लिए बहुत हेसे healthy steak ले कराये है! यह है बनाना Tray di Banga, इसी बनाना बहुत ही आसान है और बहुत बच्ची टेश्च लेने के पीते हैं, आज हम इसी बनाना शुरू करते हैं बनाना शेक बनाने क्लिए हमने यहाँ पे केला ले रखा है, यह 5 केला है, एक टोड़ी दूद ले लिया है हमने, 8-10 बदाम को हमने भीगा के छिलके हटा लिये हैं, कुछ फीस्ता बदान हमने काट लिया है जिससे हम गार्निसिंग करेंगे और हम स्वार्किम्षा शक्कर भी के डाल देंगे, केला का छिलका हटाके हम इसके छोटे-छोटे टुक्रे करके डाल देंगे तो हमने सभी केले के छिलके हटाके उसके टुक्रे करके डाल दिये हैं, अब हम इसी टाइम सक्कड भी डाल ले रहे हैं, सक्कड अच्छे से गल जाता है, और हम सबसे पहले इसमे 5-6 चमल दूज लाल के पीस लेंगे इससे क्या होता है अपना बदा और किला अच्छे से पीस जाता है नहीं तो टुकरे रह जाते हैं तो चलिए हम इसे थोड़ा ब्लेंड कर लेते हैं तो हम इसे आप देख सकते हैं हमने इसे दीरे दीरे चलाते हुए ब्लेंड कर लिया है अपनी केला अच्छे से मिक्सर में मिक्स हो चुकी है अब हम इस एस टिटफल पर एक्ट्रा दूध हैड कर लेंगे तो हम यहां पर दूध डाल रहे हैं ये दूध गरम करके हमने फ्रीज में चीन कर लिया है तब ही इसे एक बढ़िया बनता है आप देखते हैं दूद्ध हमने डाल लिया है अब हम इसमें डालेंगे आइस क्यूब आपको ठंडा चाहिए तो आइस क्यूब डालें नहीं तो ऐसे भी बना सकते हैं अब हम इसे फिट से ब्लेंड करेंगे तो घ्यान रहे हमने इसे हम ग्लास में से सर्थ करेंगे फ्रेंज ये बच्चों के लिए बहुत हैं हेल्दे ड्रिंग्स है जो बच्चे दूर पीना नहीं पसंद करते हैं उनको आप ये बना के दीजिए बच्चे बहुत खुशी-खुशी पी लेते हैं इसमें बदाम भी है मिल्क भी है और ब बनाना शेक बनाना कितना आशाथ तो फ्रेंज आपने देख लिया बनाना शेक बनाना कितना आसान है इसे आप ही जरूर ट्राइ कीजिए अच्छी लगे तो मेरे सेनल को लाइक शब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए धन्यवाद